Hello friend, welcome to my channel. मैं हूँ स्मिता और आज की वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एक छोटे बच्चे का weight उसके एज के अकॉर्डिंग कितना होना चाहिए, यानी बर्थ के टाइम से दो साल की एज तक उसकी हेल्दी वेट गेन कितना होना चाहिए एज पर मेडिकल गाइडलाइंस, ना कि एज पर लोग क्या कहते हैं या सोसाइटी क्या कहती है। बच्चे का ग्रोथ और उसकी डेवलपमेंट सही से हो रही है या फिर नहीं हो रही है, इसका सबसे अच्छा इंडिकेटर होता है बच्चे का weight. अगर आपके बच्चे का एज के अकॉर्डिंग उसका weight सही है तो इसका मतलब है कि आपके बच्चे की डेवलपमेंट अच्छी तरह से हो रही है। हर पेरेंट्स की सबसे बड़ी क्वेश्चन होती है कि क्या मेरे बच्चे का वजन सही है? तो इसके लिए हर पेरेंट्स को मालूम होना चाहिए कि किस एज में बच्चे का कितना weight होना चाहिए। ये नहीं कि हमें सिर्फ बच्चे को मोटा करना है। कितने पेरेंट्स दूसरे के बच्चे को देखकर अपने बेबी को मोटा करने के लिए न जाने क्या-क्या उपाय करते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा दुबला पतला है और उसका weight सही से हो रहा है और वह बच्चा हर समय एक्टिव रहता है तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहली बात कि बच्चे का ग्रोथ, उसका हाइट और उसका weight बच्चे के पेरेंट्स के जीन पे डिपेंड करता है। यानी कि अगर बेबी के मदर या फादर दुबले पतले हैं तो ज़्यादातर चांस होता है कि बेबी भी दुबला पतला ही हो। इसके अलावा बच्चे का बर्थ के समय weight कितना रहा होगा, यह भी इम्पोर्टेंट चीज़ है बच्चे का सही weight जानने के लिए। मोस्टली जब बच्चा पैदा होता है तो उसका weight कम हो जाता है, बट धीरे-धीरे उसका weight गेन होने लगता है। गाइडलाइन के अकॉर्डिंग छः महीने में बच्चे का weight बर्थ weight से दुगुना हो जाना चाहिए। मान लीजिए अगर बर्थ के टाइम बच्चे का weight तीन केजी है तो छः महीने पर उसका weight डबल यानी छः केजी हो जाना चाहिए। इसके अलावा एक साल में बेबी का बर्थ weight तिगुना यानी ट्रिपल हो जाना चाहिए। यानी तीन केजी बर्थ weight है तो छः महीने में छः केजी और एक साल पर नौ केजी हो जाना चाहिए। इसके अलावा पहले साल में बच्चे का weight हर हफ्ते बढ़ना चाहिए, चाहे वो थोड़ा-थोड़ा ही क्यों ना बढ़े, लेकिन बढ़ते रहना चाहिए। लेकिन अगर किसी कारण से बेबी का weight बढ़ने की बजाय घट रहा है या फिर बेबी का weight में कोई चेंजेस नहीं आ रही है, पहले जितना बेबी का weight था उतना ही अभी भी है, तो आपको तुरंत अपने बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। इसके अलावा कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनका weight चार महीने में ही छः केजी का हो जाता है, तो इसमें आपको घबराने की कोई बात नहीं है। लेकिन अगर कम एज में बेबी का ज़्यादा weight हो रहा है और बच्चा एक्टिव नहीं रह रहा है तो इस केस में आपको तुरंत ही बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। तो ये तो था एक साल तक के बच्चे का weight गेन। अब बात करते हैं कि दूसरे साल में बच्चे का कितना weight होना चाहिए।
अगर आपका बेबी एक साल का हो गया है तो उसका weight कम से कम नाइन के जी होनी चाहिए। और अगर आपका बेबी थर्टीन मंथ का हो गया है तो उसका weight कम से कम नाइन पॉइंट फाइव के जी होनी चाहिए। तो इसी तरह से दो साल में अगर आपके बेबी का weight ट्वेल्व पॉइंट टू है तो इसका मतलब हुआ कि आपके बेबी का ग्रोथ अच्छी तरह से हो रही है। एग्जाम्पल के लिए मैंने एक बर्थ चार्ट बनाई हूँ, जिसमें आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि आपके बेबी का weight कितना होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं। अगर आपके बेबी का weight बर्थ के टाइम तीन केजी था तो छः महीने पर बेबी का weight छः केजी हो जाएगा और एक साल पर बेबी का weight तीन गुना यानी नौ केजी हो जाएगा। लेकिन जब आपका बच्चा एक साल का हो गया है और उसका weight seven point six K G है तो ये बच्चा अंडर वेट के कैटेगरी में आ जाता है। इसके अलावा अगर आपके बच्चे की एज थर्टीन मंथ है तो उसका weight कम से कम नाइन पॉइंट फाइव होनी चाहिए। और अगर आपका बच्चा फोर्टीन मंथ का है तो उसका weight कम से कम नाइन पॉइंट सेवन होनी चाहिए। उसी तरह अगर आपका बच्चा फिफ्टीन मंथ का हो गया है तो उसका weight नाइन पॉइंट नाइन होनी चाहिए। और सिक्सटीन या सेवेंटीन मंथ का हो गया है तो टेन पॉइंट टू या टेन पॉइंट फोर होना चाहिए। और उसी तरह अगर आपका बेबी का एज थर्टीन मंथ का है तो बच्चे की एज सेवन पॉइंट नाइन से कम नहीं होनी चाहिए। और फोर्टीन मंथ का है तो एट पॉइंट वन से कम नहीं होनी चाहिए। अगर फिफ्टीन, सिक्सटीन या सेवेंटीन मंथ का है तो उसी तरह आपके बेबी का जो weight है वो एट पॉइंट एट से कम नहीं होनी चाहिए। उसी तरह से एटीन मंथ का बच्चे का weight टेन पॉइंट सिक्स होनी चाहिए। नाइनटीन मंथ के बच्चे का टेन पॉइंट एट होनी चाहिए। अगर ट्वेंटी मंथ का बच्चा हो गया है तो उसे इलेवन पॉइंट वन होनी चाहिए। अगर ट्वेंटी वन मंथ का हो गया है तो इलेवन पॉइंट थ्री होना चाहिए। उसी तरह ट्वेंटी टू का हो गया है तो इलेवन पॉइंट सिक्स होना चाहिए। ट्वेंटी थ्री मंथ का हो गया है तो इलेवन पॉइंट एट होना चाहिए। और बच्चा दो साल का हो गया तो कम से कम उसका weight ट्वेल्व के जी होनी चाहिए। अगर आपका बच्चा दो साल का है तो उसका weight नाइन पॉइंट नाइन से कम नहीं होनी चाहिए। अगर नाइन पॉइंट नाइन से कम है तो आप बच्चे को तुरंत डॉक्टर के पास ले जाइए। इसके अलावा अगर बेबी का जन्म प्री मेच्योर हुआ है, यानी समय से पहले हुआ है तो ऐसे बच्चे का weight गेन सही से नहीं हो पाता है। तो फ्रेंड, ये मैंने आपको एक आइडिया बता दी हूँ कि कितने एज के बेबी का कितना weight होना चाहिए। अगर थोड़ा बहुत ज़्यादा या कम हो रहा है तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
तो फ्रेंड, उम्मीद है आपको हमारी वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन सारे पेरेंट्स के पास, ताकि उन्हें भी काफ़ी हेल्प हो सके। और हमारी वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.